पत्नी को जलाकर मारने वाले आरोपी दिनेश को आजीवन कारावास की सजा। न्यायालय राघोगढ़ जिला guna द्वारा थाना अपराध क्रमांक 118 बटा 2020 में धारा 302 में आजीवन कारावास एवं 2000 के अर्थदंड के दंड से दंडित किया है। मिली जानकारी के अनुसार दिनांक 27 जनवरी 2020 को श्रीमती पिंकी पत्नी दिनेश सैनी उम्र 30 साल आग से जलने से गजानंद सैनी द्वारा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया था। घायल श्रीमती पिंकी का मेडिकल परीक्षण कर उच्च इलाज हेतु भोपाल रेफर किया गया था। घायल महिला पिंकी का मरणासन कार्यपालिका मजिस्ट्रेट से कराया गया इलाज के दौरान घायल महिला पिंकी की मौत हो गई। डॉक्टर आशीष वर्मा सीएमओ अस्पताल भोपाल की सूचना पर थाना शाहजहानाबाद में मर्ग कायम किया गया। उक्त मर्ग कायम कर अपराध पंजीकृत किया गया तथा तथा साक्षीगण के कथन लिए गए, जिनमें उन्होंने अपने कथनों में बताया कि दिनेश सैनी ने पिंकी सैनी के ऊपर मिट्टी का तेल डालकर आग लगा दी, जिससे इलाज के दौरान पिंकी सैनी की मौत हो गई तथा मृतका पिंकी सैनी द्वारा अपने मरणासन कथनों में उसके पति दिनेश सैनी ने मिट्टी का तेल डालकर जला देना बताया। उक्त मर्ग जांच से आरोपी दिनेश के विरुद्ध धारा 302 का अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया। संपूर्ण अनुसंधान पूर्ण कर अभियोग पत्र न्यायालय में पेश किया गया। न्यायालय ने मृतक पत्नी के पति दिनेश सैनी पुत्र लक्ष्मी नारायण सैनी उम्र चौंतीस साल निवासी श्रीपुरा राघोगढ़ को आजीवन कारावास की सजा से दंडित किया गया है। साथ ही 2000 का अर्थदंड भी लगाया है।